हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आपका स्वागत से टेकनीज के एक ने अपसोड में मैं कृत राज दिवेदी आप देख रहे हैं टेकनल के आड़ी चलिए शुरू करते हैं रिलाइंस इंडस्ट्री ने बताया है कि चिप कंपई ने बता इंटेल कॉर्प काईं इंटेल कैपिटल उसकी जीओ पर्फार्म में 0.39 परसेंट हिस्दारी के लिए अठारो सब पंचांबे करोन रुपिया निवेस करेंगी इचलिए ग्यारो सब्ता में जीओ में किया गया ब्रहवा निवेस है अभी तक 25.09 परसेंट हिस्दारी बिच्चकर दिलाइंस करीब एक दस्मलव 18,00,00,00 को जुटा चुकी है दूसरी खबरारी है टिक टोक की तरह से टिक टोक के बैन के बाद सरकार के खिलाफ करूनी करवाई को लेकर कमपणी का कहना है कि हमारी एसी कोई योजिना नहीं है हम सरकार के साथ मिल्टर कारे करेंगे कारे करने के लिए परतिब चलते चीन के एप एस्टोर पर हजारों गेम के लिए अपडेट रोक दिया है जब फरवरी में एपल ने गेम डेवर्फर्स को लाइसेंस दिखाने के लिए 30 दून तक की डेडलाइन दी थी अपने एक नए उजर फिहोंशा की है इसके तहत उसकी उजर फोन नंबर की जग गया अगली थवर आ रही है लाइकी की तरफ से भारत सरकार ने 29 जून को 69 एप बैन कर दिये थे जिस में लाइकी भी शामिल था फिन सब्सक्राइब बैन की एप प्लेश्टोर और एप स्टोर से हटा लिए गया है बैन होने के बाद लाइकी की तरफ से बयान आया है कि हम तरकार क्या देश का सम्मान करते हैं इस मामले में ज्यादा आने तक हम भारत के हम भारत में इसकी सर्विस बंद रखेंगे मैं तो कहता हूं कोई आने की ज़वरत ही नहीं है आप भी बताइए आपका क्या काना है अगरी नहीं जारी है जियो ने अपना वीडियो कंफ्रेंसिंग एप जियो मिट लाउंच कर दिया है इसमें डियक्ट कोल के सांसा सो लोग एक सांथ कंफ्रेंसिंग कर सकते हैं यह एप एंडुएड और आइवेस दोनों पर प्रीम में उपलब्द है यह अच्छी बात है हमारे देश के लिए मेड इन इंडिया एप बनने चाहिए यह जूम गूगल मीट और माइक्रोफ टीम जर सीधी टकर दे सकती है अच्छा लगा होको लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए जोर से दबाएए सब्सक